सवी किसान भाईयों को मेरे हाथ जोड़कर राम राम आज मैं आपको बताऊंगा बैस डी कंपोजर की बनाने की विधी कैसे बनाते हैं और हमें अपने खेत में कैसे डालना चाहिए अच्छा तो आप देखोगा जैसे कि हमारे ट्रेक्टर है यह चल रहा है पानी पर आपको ड्रम लो 200 लिटर के ड्रम लो जिसमें हमारे 200 लिटर जो पानी आ जाए उसमें एक बोतल डाल दो से उसमें दो को लो गोड़ गोड़ यदि टायट हो तो गोल बना कर डाल सकते हो अच्छा जी गोल दो साथ दिन में यह गोल तयार हो जागा पर ध्यान रखें दिन में एक आजने बहुत जोर से जल लाने में तो 5,7 गोलने ओल ध्यार हो जाएगा उसके बाद में गयों ट्रम को हमें लागिर याद नहीं लाने में जाते हो अप 거지 मेरतर अ केन में लेयों के 50-60 लिटर कैन देखो एक ट्यारी में चैन दालने कर दो देखो दालने को तरीका देखो मैंने के ने साथ लिटर के ने देखो देखो आपको दिखरा होगा देखो एसे प्रूप का इसे दोड़ा लूज कर देना जिसमें से पाने ऐसे रिस्तर रहेगा अब देखो एक विए क्यारी जैसे आपकी दो गंटे में खलती है तो इस अनुसार आप जैसे कि मैंने खोल रखा है आपको दिख रहा हो गाई अच्छा कसान वाई यो ऐसे डालना है ठीक है इसका रिजल्ट हकीकत में देखने लायक होगा मिट्टी हमारे उपजाओ बनेगी अब आपको मिट्टी दिखाता हू बहुत फरक है इसे उपजाओ हो गई मिट्टी बहुत जाद उपजाओ हो गई देखो कितनी मस्त पहले बड़ी रूखी-रूखी सी थी ऐसे नमक जैसा था उपर और इसे डालने से मैंने गहों में यूज किया अवरेज भी इतनी आई गहों में फुता भी बहुत जादा प कि तीन साल तक तो आदाद कट्टा डालना तीन साल बाद हमें खात नहीं डालना तो किसान भाई यह एक बात दता हो इस महगाई की जमाने में फिदेम खात नहीं डाल अपने फसल में पैसे बचेंगे और खात नाडाल गम बेश डी कमपोजर डाले तो हमारे सीधा फादा बचेंगे धनकी बचत होगी और हमारी मिट्टी है जो उपजाओ बनेगी किसानों के लिए एक अवतार आया अब मैं इसे यूज़ कर रहा हूं मैं चाहँगा कि मेरे समू बने मेरे साथ और किसान भाई जोड़े और मैं जोड़ना चाहँगा जितने भी किसान भाई हो मेरे स संक्षन में चाहँगा सबका भाला हूँ पुरदेश का भालो मोच जी का यही कहना है कि बेश जी कंपोजर किसान भाई यूज़ करें और हम कर रहे हैं ठीक किसान भाई हो मैं अगली वीडियो मिलता हूं जाद जाद लाइक करें